हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स हमारा आज का टॉपिक है freedom of speech. काफ़ी मैंने रिसर्च की है इस टॉपिक पे और आपके सामने मैं जो कंटेंट रखूँगा वो शायद ही आपको कहीं पे मिले। बहुत ज़्यादा इनरिच्ड है ये टॉपिक और बहुत ज़्यादा डायमेंशन हम देखने वाले हैं। तो लेक्चर को एंड तक ज़रूर देखें। स्टार्ट करते हैं। पहले हमारे पास मीनिंग और Definition देखते हैं freedom of speech की, मल्टीपल ऑथर्स से क्या कहते हैं लोग। अच्छा, इन जनरल वैसे freedom of speech क्या होती है? The power or right to express one's opinion without censorship, restraint and legal penalty. Censorship ये होती है कि गवर्नमेंट आपकी कोई चीज़ बैन कर दे कि ये चीज़ मीडिया में नहीं शो की जाएगी, तो उसको Censorship कहते हैं। जिस तरह हमारा पेमरा का इदारा बना हुआ है, तो उन्होंने काफ़ी चीज़ों पे वैसे ही कट लगाया हुआ है कि ये चीज़ें अपलोड नहीं होंगी, तो रात को बैठ के मतलब शाम को बैठ के वो छांटी कर रहे होते हैं डेली बेसिस पे, तो जो मटेरियल आपको एक दिन इंटरनेट पे मिलता है अगले दिन नहीं मिलता, तो इसको Censorship कहते हैं। इसी तरह रेस्ट्रेंट और लीगल पेनल्टी के थ्रू जो है आपको कोई चीज़ ओपिनियन बयान करने से रोका जाए, सॉरी बयान करने बयान करने से रोका जाए, तो ये आपका freedom of speech नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं। जॉन स्टुअर्ट मिल कहते हैं कि अगर पूरी दुनिया एक ओपिनियन रखती है और आप अकेले हैं जो पूरा एक और ओपिनियन रखते हैं जो बाकी दुनिया से अगेंस्ट है, तो पूरी दुनिया को ये हक नहीं है कि आप अकेले बंदे को चुप कराया जाए, पर अकेले बंदे की जो विश है, जो freedom of speech है, वो भी कभी कर्ब नहीं होगी, उसको भी साइलेंस नहीं करवा सकती पूरी मैनकाइंड। इसी तरह हमारे पास सुजान बी एंथनी हैं, वो कहते हैं the freedom of speech is right to express opinions without fear of government retaliation और Censorship. तो गवर्नमेंट की रिटेलिएशन के बगैर और Censorship के बगैर अगर आप ओपिनियन को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं तो आपके पास freedom of speech है। अब सबसे बड़ी बहस ये है freedom of speech absolute होना चाहिए या कंडीशनल होना चाहिए। एब्सोल्यूट का मतलब है आप किसी को भी आ, कि कोई भी चीज़ कह सकते हैं विदाउट एनी लिमिटेशंस, आपके पास एब्सोल्यूट अथॉरिटी है, आ, आप किसी भी मज़हब से बात कर सकते हैं, आप किसी भी इथनिसिटी पे, किसी भी लैंग्वेज पे कोई भी चीज़ आप जो है ना कमेंट कर सकते हैं। तो काफ़ी फ़िलासफ़र्स इस तरह कहते हैं कि एब्सोल्यूट होनी चाहिए लिबर्टी, भले ही किसको किसी को तंग करे जो भी करे, पर एब्सोल्यूट होनी चाहिए। पर कुछ कहते हैं लिमिटेशंस होनी चाहिए कि वो रिलीजन के अगेंस्ट आपने बात नहीं करनी, आपने मोरल डिसेंसी डिसेंसी के अगेंस्ट बात नहीं करनी, आपने एक मुल्क की सोवरेनिटी को ख़त्म करने वाली चीज़ के ख़िलाफ़ बात नहीं करनी। तो इस तरह से लिमिटेशन है बहुत ज़्यादा। तो पहले देखते हैं एब्सोल्यूट कहने वाले कौन है।
हमारे पास सलमान रुश्दी हैं जिन्होंने सैटनिक वर्सेस के नाम से किताब लिखा है, शैतानी आयात। तो इसमें ये कहते हैं free speech is of no use if it does not allow the right to offend. कहते हैं किसी को तंग करने का हक ही नहीं दिया जा रहा हमें, तो इस ऐसी Freedom Of Speech का करेंगे क्या? तो राइट टू अफेंड होना चाहिए Freedom Of Speech में। ये कहते हैं कि एब्सोल्यूट होनी चाहिए Freedom of Speech. Second number पे हमारे पास हैं प्रोफेसर सीली। वो कहते हैं absent absence of restraints is liberty. वो कहते हैं ओवरऑल लिबर्टी वही है जहाँ पे रोक टोक ना हो, तो कोई भी लिमिटेशन नहीं होगी तभी हम इसको फ्रीडम कहेंगे, या अगर लिमिटेशन लगा रहे हैं तो फिर इसको Freedom Of Speech ना कहें। फिर हमारे पास जॉर्ज ऑरवेल, हमारे बड़े फिलोसोफर इंग्लिश के और लिटरेचर के, तो ये कहते हैं if liberty means anything at all it means the right to tell people about they about sorry tell people what they do not want to hear. अच्छा, जो लोग जो है जो सुनना नहीं चाहते, अगर उन लोगों को आप वो चीज़ बताते हैं तो यही आपकी Freedom Of Speech है। इसका मतलब ये भी एब्सोल्यूट के हक़ में। अब हम देखते हैं कि क्यों नहीं Absolute Speech, लिमिटेशंस क्यों होनी चाहिए, क्या ऐसे मसाइल होंगे और कौन सी लिमिटेशंस ऐसी लाजमी हैं जो लगानी चाहिए Free Speech में। सबसे पहले हमारे पास लॉजिकल रीजनिंग है कि एक मैन की जो फ्रीडम है वो दूसरे मैन की फ्रीडम से ख़त्म होती है। मतलब जो मेरी फ्रीडम है वो मैं अपनी फ्रीडम खुद इंजॉय करूं, अगर मैं किसी और की फ्रीडम्स इंजॉय करूंगा तो दोनों को मसला होगा। तो ये ये है कि जो फ्रीडम है वो टू वे स्ट्रीट है। अगर मैं अपनी इंश्योर कर रहा हूँ फ्रीडम, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं दूसरे की फ्रीडम खा जाऊँ। तो आपने मतलब अपनी फ्रीडम्स रखनी है, पर इतने लिमिटेशंस में रखनी है कि दूसरे की फ्रीडम ना ना आपकी चली जाए। जैसे सपोज़ करें आपकी फ्रीडम है, आपके जिस्म है, आपकी मर्ज़ी है, आप जो मर्ज़ी करें, तो आप जो है वो साथ वाले पड़ोस वाले घर में चले जाते हैं। आप कहते हैं मेरी मर्ज़ी है, मेरी फ्रीडम है, मैं आ गया। तो ये आपकी फ्रीडम है, पर लिमिटेशन यहाँ पे ये होनी चाहिए कि अगर उनकी भी फ्रीडम है तो उनकी अपने घर में फ्रीडम है, आपकी अपने घर में फ्रीडम है, तो आपने उनकी फ्रीडम करनी करनी अपनी फ्रीडम को एक्सटेंड करने में। अच्छा, स्टेट की सिक्योरिटी को कंप्रोमाइज़ करे तो भी Freedom Of Speech पे लिमिटेशन लगानी चाहिए। इसमें एक जो है एक ह्यूमरस बात है, विंस्टन चर्चिल पे किसी बंदे ने वर्ल्ड वार टू के टाइम पे जो है ना किसी ने कमेंट पास किया कि ये तो जो है बेवकूफ़ हैं विंस्टन चर्चिल, यूके के जो है प्राइम मिनिस्टर। तो चर्चिल साहब ने इनको अरेस्ट करवाया। अरेस्ट करवाने के टाइम पे मतलब ना इनसे पार्लियामेंट में काफ़ी सवाल हुए कि आपने मतलब एक बंदा आपको सिर्फ बेवकूफ़ कह रहा था, आपने उसको पकड़वा के जो है ना अंदर करवा दिया और पता नहीं क्या जुल्म किया उसके ऊपर। तो चर्चिल साहब कहते हैं कि मैंने इसीलिए नहीं किया कि उसने मुझे जो है वो बेवकूफ़ कहा था, पर मैंने इसीलिए कहा था कि वो इस तरह का राज़ बाहर जो है, बाहर मुल्कों के में बयान कर रहा है हम, जब हम वार में हैं। मतलब वार के टाइम पे वो दूसरे कंट्रीज़ को ये बताना चाह रहा है कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं यूके के वो बेवकूफ़ हैं। तो वो कहते हैं कि वार के टाइम पे इस तरह की कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए, ये स्टेट की सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ हो जाएगा। इमरजेंसी जब डिक्लेयर हो तो आपकी लिमिटेशंस कर्ब हो जाती हैं, सॉरी जो आपकी फ्रीडम्स हैं वो कर्ब हो जाती हैं, लिमिटेशंस लागू हो जाते हैं फ्री हर तरह की फ्रीडम पे। तो आपने जो है डिस्क्लोज़ नहीं करने स्टेट्स के सीक्रेट वार टाइम में। ओके, तीसरे नंबर पे हमारे पास है कि मॉरल डिसेंसी को ख़राब नहीं करना चाहिए Freedom Of Speech ने। मतलब आप इस तरह की वाहियात या गंदी बात ना करें, आपकी Freedom Of Speech है बिल्कुल है, पर आपने मुआशरे में रह के उनके उसूलों के मुताबिक चलना है। उसके बाद है रिलीजियस हारमोनी। आपने किसी के रिलीजन को ख़राब बड़ा भला बुरा नहीं कहना, क्योंकि कल को वो आपके रिलीजन को ख़राब कहेगा तो उस पर जो है दोनों आप आपस में लड़ पड़ेंगे। तो रिलीजियस जो हारमोनी बनी हुई है, एग्रीमेंट बना हुआ है, उसको आपने नहीं तोड़ना। तो हमारे पास ये एग्जांपल है कि वेस्टर्न कंट्रीज़ जो हैं उन्होंने जीसस के ख़िलाफ़ जो है वो ऑफेंसिव कार्टून्स बनाना बैन किया हुआ है, पर हम देखते हैं कि चार्ली हेब्डो जैसा बंदा हर साल अपनी मैगज़ीन में प्रॉफिट्स की जो है वो कैरिकेचर्स बनाता होता है, जिस पे हमने जो है हमारे कंट्रीज़ ने काफ़ी दफ़ा क्रिटिसिज्म किया है, पर वो अभी भी बाज़ नहीं आता फ्रांस में। ओके, तो उसके बाद एक्सट्रीमिज़म और वायलेंस जो है ना आपके Freedom Of Speech से नहीं आना चाहिए। मतलब आप इतना एक्सट्रीमिस्ट ना बन जाएं, वायलेंस आपके आपके Freedom Of Speech से नज़र नहीं आना चाहिए। तो ये जो है सारी चीज़ें आपकी रिलीजियस हारमोनी बरकरार रखेंगी। अगर Freedom Of Speech से आपने रिलीजियस हारमोनी तोड़ा तो ये बात एक अच्छी नहीं होगी। आगे चलते हैं। Abuse of free speech. Free speech को किस तरह लोग अब्यूज़ कर रहे हैं, मतलब उनको हमने लिमिटेशंस बता दी हैं कि ये ये लिमिटेशंस हैं, फिर भी आजकल एक नए अंदाज में, नए फॉर्म्स में अब्यूज़ किया जा रहा है। पहला हमारे पास है प्रोपेगेंडा। प्रोपेगेंडा ये होता है कि आप फॉल्स जो न्यूज़ हैं, आपकी फैक्ट्स हैं, डिस्टॉर्टेड आपके पास जो चेरी पिक्ड फैक्ट्स हैं, वो आप बयान करना शुरू कर दें। आप बैठे बैठे वीडियोस बना दें कि हमारा प्राइम मिनिस्टर इस तरह का है, हमारा प्रेसिडेंट इस तरह का है, तो ये ओवरऑल स्टेट के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा होता है, आपके रिलीजन के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा हो सकता है, एथनिसिटी के ख़िलाफ़ हो सकता है, कल्चर के ख़िलाफ़ हो सकता है। तो इस प्रोपेगेंडे में Freedom Of Speech होती तो है कि आप कुछ भी बोलें, पर ये प्रोपेगेंडा इटसेल्फ जो है अब्यूज़ ऑफ पावर है। आप अपनी Freedom Of Speech को ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं क्योंकि दूसरे अफेंड हो रहे हैं। दूसरे नंबर पे हमारे पास Hate speech. Hate speech में आप जो है बराबर भला बुरा कहते हैं दूसरे रिलीजन्स को, एथनिसिटीज़ को, और उनकी फीलिंग को इंटाइज करते हैं, रेज करते हैं, तो ये भी एक चीज़ अब्यूज़ ऑफ पावर है। तीसरे नंबर पे चीज़ है येलो जर्नलिज्म और सेंसेशनलिज्म।
येलो जर्नलिज्म कहते हैं या सेंसेशनलिज्म, एक ही बात है। ये कहा जाता है कि आप मीडिया में हलल हला कर दें बस, मतलब पता नहीं क्या हो गया है, उधर बम फूट गया, मतलब इतनी सनसनी करके बताना बात को जितनी सनसनी हो ना। आपको अक्सर होगा कि वेब ब्राउज़र पे जो न्यूज़ आ रही होती है वो न्यूज़ बाहर से इतने पढ़ने को लगती है दुनिया तबाह हो गई है, पर जैसे ही हम खोलते हैं तो अंदर पता चलता है कोई ऐसी बात ही नहीं है, ये तो कोई नॉर्मल बात है। तो येलो जर्नलिज्म मतलब इत, बा, छोटी सी बात को इतना बड़ा करके बताते हैं, दो कि उनकी freedom of speech again है, पर वो इतना मैसिव अंदाज में एग्जैजरेट करके बता रहे हैं, ये अगेन दूसरों को ऑफेंड कर रहा है, तो ये भी आपके freedom of speech को कब कर रहे हैं। येलो जर्नलिज्म से आपका 2016 का यूएस इलेक्शंस भी जो है वो रिगिंग हुई थी कि फेक न्यूज़ जो है पोर्ट्रे किए गए थे, और रशिया की तरफ से था ये एक क्लेम कि रशिया के जो है प्रेसिडेंट ने इनके ख़िलाफ़ ट्रंप को जिताने के लिए किया था, हिलरी को हराने के लिए किया था। और 155 फेक न्यूज़ जो है वो मोर देन 10 मिलियन टाइम्स जो है आपकी न्यूज़ जो है वो शेयर हुई थी सोशल मीडिया पे, और लोगों के जहन में था कि ट्रंप जो है बड़ा अच्छा बंदा है, पर जैसे कि हमें पता है वो जब ट्रंप आया था तो क्या क्या उन्होंने पॉलिसीज़ दी और किस तरह से वो ख़राब थी। वेल, आगे चलते हैं। प्रमोशन ऑफ वेस्टेड इंटरेस्ट। अच्छा, अपने बंदे अप, बंदा अपने प्रोमो अपने इंटरेस्ट को प्रमोट करने के लिए आ, कोई भी झूठी चीज़ें बता रहा है या इस तरह की चीज़ें जिससे दूसरे अफेंड हो रहे हैं और एक्स्ट्रा चीज़ करके पेश कर रहा है, तो ये भी अगेन आपका abuse of freedom of speech है। नंबर छठे नंबर पे है साइबर बुलिंग। इंटरनेट पे आप देख रहे हैं लोग एक दूसरे को हरास कर रहे हैं, रिक्वेस्ट भेज के, पोक करके, मतलब उनको इस तरह से मतलब कि तंग कर रहे हैं लोग, सही है। तो आपकी चलें freedom of speech है कि आप उनको कुछ भी कह सकते हैं, पर इस तरह नहीं है कि आप उनको कमेंट्स गलत करें या जो है मतलब पब्लिकली आप उनको ऑफेंड करें। वेल, ये था abuse of freedom of speech. अब देखते हैं कि अगर एब्सोल्यूट फ्रीडम मिलती है freedom of speech तो उसके कंसिक्वेंसेस क्या हैं, या अगर लोग अब्यूज़ ऑफ पावर करते हैं और free speech को अब्यूज़ करते हैं तो उसके क्या इम्पैक्ट्स पड़ेंगे। तो सबसे पहला इम्पैक्ट ये है कि हमारे पास पॉपुलिस्ट जो लीडर हैं फार राइट, वो हमारे पास लीडर्स बन जाएंगे और वो जा, जाके एक कंट्रीज़ को एक्सप्लॉइट करेंगे, आपस में लड़वाएंगे। ये वही अगेन 2016 के यूएस इलेक्शन का एग्जांपल है। 155 फेक न्यूज़ फैलाई गई 36 मिलियन टाइम्स के जो है ट्रंप जीत जाए। तो फार राइट पॉपुलिस्ट किसे कहते हैं, पहले मैं आपको ये टर्म क्लियर करना चाहता हूँ।
पॉपुलिस्ट कहते हैं अवामी लीडर को कि लोगों के वो मसले बताए, लोगों का जो है वो इंटरेस्ट गेन करे, लोगों को, लोगों का लीडर बने, छोटे छोटे मसलों पे बात करे, आपके साथ मिले जुले रहे, आपको सामने नज़र आए, एक कॉमन पर्सन हो, एक एरिस्टोक्रेट ना हो, तो इसको कहते हैं पॉपुलिस्ट। अब पॉपुलिस्ट दो तरह के होते हैं, एक जो है मॉडरेट पॉपुलिस्ट, दूसरे होते हैं far right populist. Far right populist extreme category है पॉपुलिज्म की, जिसमें आपने करना कुछ नहीं होता, बस आपने क्या करना होता है कि आपने बस कहना होता है मैं हर चीज़ करूँगा, ठीक है। तो मैं किसी का वैसे पॉलिटिकल सपोर्टर नहीं हूँ, पर मैं आपको यहाँ पे इमरान खान का एग्जाम्पल देना चाहूँगा। वो पावर में जब नहीं आए थे उन्होंने कहा मैं दुनिया का हर मसला हल कर दूँगा, बिजली, हाँ जी मैं बिजली प्रोड्यूस कर दूँगा, आपको मैं जो है एजुकेशन के लिए स्कॉलरशिप दिला दूँगा, मैं आपको डैम बना दूँगा, मैं आपको इस तरह ये ये कर दूँगा। मतलब दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो इमरान खान साहब ने कोई एजेंडा में ना उठाई हो। वो दुनिया की उन्होंने हर चीज़, छोटे से छोटी चीज़, किसानों तक वो कहते थे ये ये करेंगे, इंडस्ट्री वालों के लिए करते थे, जॉब वालों के लिए करते थे, मतलब सिर्फ कहते थे, ठीक है। जब उनको तीन साल के लिए गवर्नमेंट मिली है तो हमें कोई भी चीज़ नज़र नहीं आई। तो ये होते हैं पॉपुलिस्ट जो सिर्फ बातें करके लोगों को फ़िलहाल बहला फुसला के वोट दिलवा देते हैं, खुद जब पावर में आ जाते हैं वो सीट को एंजॉय करते हैं और चले जाते हैं। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि लीडर्स जो हैं वो आपके Freedom Of Speech को यूज़ करके, लीडर्स आपके Freedom Of Speech को यूज़ करके आपको अवाम को बेवकूफ़ बना के उनसे वोट लेके अपनी अपॉर्चुनिटी के लिए कि वो खुद पावर को एंजॉय करते हैं। इसी तरह बीजेपी का एग्जांपल दें, भारतीय जनता जनता पार्टी, मोदी की पार्टी। तो बीजेपी इसी तरह करती है कि वो नेशनलिस्टिक सेंटीमेंट्स पे लोगों को प्ले करवाती है। इसी तरह मैं एग्जांपल दूँ आपको पीपी का, पीपी जो है सिंधी कार्ड खेलते हैं। तो इस तरह से लोग जो है आपके वो आपको प्रोपेगेंडा है बेसिकली ये सारा कि Free Speech लीडर्स यूज़ करते हैं और आपके पास एक पॉपुलिस्ट लिस्ट लीडर जो है वो पावर में आ जाता है और सारी इकोनॉमी और पॉलिटिकल जो हारमोनी होती है वो तोड़ दी जाती है। आगे चलते हैं, इंक्रीजिंग रिलीजियस इंटॉलरेंस। जब Freedom Of Speech को अब्यूज़ किया जाएगा तो रिलीजियस इंटॉलरेंस बढ़ेगी। आपको एग्जांपल देने के लिए मैंने यहाँ पे एक मर्डर, सैमुअल पेटी का जो मर्डर है फ्रांस में जो रिसेंट हुआ था, उसको मैंने मेंशन किया है कि फ्रांस में सेकेंडरी स्कूल टीचर जो था एक, उसका कत्ल हो गया था और उसका कत्ल एक मुसलमान ने किया था, क्योंकि उसका कहना था कि इसने जो है वो हमारे प्रॉफिट्स के अगेंस्ट काफ़ी बातें की हैं कल लेक्चर में। तो फ्रांस ने जो है मतलब वो उस जो मुसलमान था उसको भी जो है कत्ल करवा दिया, मरवा दिया और उसके ख़िलाफ़ लोगों के ख़िलाफ़ केस चला दिए। बाद में हमने देखा कि उन्होंने जो है मस्जिद मस्जिद बंद कर दी काफ़ी सारे, और जो मस्जिद ओपन रखे उन्होंने उन पे भी सर्विलेंस स्टार्ट कर दी।
तो ये सारी चीज़ें क्यों हुई? ये सारी चीज़ें इसलिए हुई कि सैमुअल पेटी जो थे उन्होंने Freedom Of Speech को ज़्यादा एब्यूज़ किया। वो बिल्कुल रिलीजियस इंटॉलरेंस में चले गए, उनसे नहीं रहा गया, उन्होंने जो है रिलीजियस हारमोनी को तोड़ा, उन्होंने रिलीजन के ख़िलाफ़ अनाप शनाप बातें की। फिर जो है अब लोगों के ज़ाहिर है फीलिंग्स हर्ट होते हैं, लोगों की फीलिंग हर्ट हुई तो ये बंदा आज हमारे साथ नहीं है। तो कोई भी बंदा अपने रिलीजन की इंसल्ट बर्दाश्त नहीं कर सकता दुनिया में। ओके, नंबर तीसरी चीज़ है एक्सट्रीमिज़म और इंटॉलरेंस वैसे ही बढ़ेगा जब आप एब्यूज़ ऑफ पावर करेंगे या Freedom Of Speech करेंगे। सलमान तासीर का मर्डर देख लें, सेम काम जो है abuse of freedom of speech और एक्सट्रीमिज़म फैलाने के लिए इंटॉलरेंस लोगों में आ गई। अब इंटॉलरेंस इनके एंड से कहें या जिन जिन्होंने इसका कत्ल किया कादरी, तो मतलब जो भी, तो किसी की तरफ से भी हो सकता है। मतलब मैं डिटेल में जाना नहीं चाह रहा, शायद काफ़ी लोगों को पसंद आए। तो आगे बढ़ते हैं। नंबर चौथी चीज़ है मॉरल डिक्लाइन ऑफ सोसाइटी। मतलब अगर आप मॉरल इनडिसेंसी पे जाते हैं और आप Freedom Of Speech को अब्यूज़ कर रहे हैं तो आप डेरोगेटरी और एब्यूसिव लैंग्वेजेस यूज़ करेंगे। ओवरऑल जो हमारी पब्लिक जो ऑफिसेज हैं वो मतलब हमारा मॉरल डिक्लाइन शो करेंगे। मॉरल डिक्लाइन यानी मोरालिटी में क्या क्या आता है? ऑनेस्टी, ट्रुथफुलनेस, मोडेस्टी आप कर लें, उसके बाद अपराइटनेस, इस तरह से काफ़ी चीज़ें जो भी हैं। मोरालिटी हमारी जितनी भी चीज़ें हैं कि मतलब हमें जो अच्छा बनाती हैं, तो ये सोसाइटी में ख़त्म होती जाएंगी अगर आप अब्यूज़ ऑफ पावर यूज़ करेंगे, abuse of freedom of speech करेंगे। नंबर छठी चीज़ है क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन। अगर आप जो है एक दूसरे की सिविलाइजेशन के बारे में अगेंस्ट बात करेंगे तो क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन हो सकता है। जैसे पीछे हम देखते आए हैं टेररिज्म ने और मीडिया ने Freedom Of Speech को अब्यूज़ किया है, ज़्यादा अपनी पावर यूटिलाइज़ की है, और तो इनके करने से ये हुआ है कि पूरी दुनिया में जो है आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट सेंटीमेंट्स रेज़ हो गए हैं और दुनिया जो है वेस्ट और ईस्ट में बढ़ गई है और आपस में लड़ रहे हैं, जो हंटिंगटन क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन का मोटो था। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं लीगल बेसिस क्या है राइट टू Free Speech का। क्या हमें राइट टू Free Speech है और किसकी तरफ से है, क्यों, कौन उसका ठेकेदार है दुनिया में, वो हम देखते हैं। पहला ठेकेदार है आपका UN declaration of human rights, जो 1948 में यूनाइटेड नेशन ने अडॉप्ट किया था।
वो उसमें आर्टिकल 19 में आपकी क्लियर जो है Freedom Of Speech और उसके क्लॉजेज़ जो है वो 100 से ज़्यादा क्लॉजेज़ हैं जिसमें वो बयान करते हैं कि किस किस तरह आपकी Freedom Of Speech है, क्या क्या चीज़ें आप बोल सकते हैं, आप मुआशरे को बेहतर करने के लिए क्या चीज़ें कर सकते हैं। उसके बाद लकीली आर्टिकल 19 है, उधर भी यूनाइटेड नेशन में भी और हमने 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में भी आर्टिकल 19 ही रखा है। तो ये आर्टिकल 19 हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसको अपहोल्ड करता है और रीट्रेट करता है कि हमारे पास Free speech का राइट है। अब हम देखते हैं Free speech को यूटिलाइज़ करने से हमारे पास ओवरऑल क्या फ़ायदे हैं और इसकी Importance क्या है। ओके, सबसे पहले है हमारे पास डेमोक्रेटिक कल्चर जो है वो promot होगा अगर हम Free speech को promot करेंगे, क्योंकि जो मिनॉरिटीज़ हैं उनको एक से मिलेगी गवर्नमेंट में, वो भी कुछ जो है कंट्रीब्यूट करेंगे डेमोक्रेसी में। जैसे हमने डेमोक्रेसी के लेक्चर में देखा था कि 4% जो हमारे पाकिस्तान में मिनॉरिटी है उसका तो बिल्कुल पाकिस्तान में से ही नहीं है। जैसे ही वो कोई Freedom Of Speech को यूज़ करते हैं तो उनके ख़िलाफ़ बड़े केसेस चलना शुरू हो जाते हैं, उनके मंदिर जो है ख़त्म किए जाते हैं, पर काफ़ी चीज़ें होती हैं, उन पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं वगैरह वगैरह। तो 4% जो है हमारे पास एक साइलेंट रहता है जिसका ना कभी जो वोट का मतलब है ना उसके जो है हमें कोई ओपिनियन मिला है डेमोक्रेसी में। अच्छा, उसके बाद बात यह है कि डेमोक्रेसी जो है वो आपके डिबेट और आर्ग्यूमेंटेशन पे डिपेंड करती है। जितने आप आर्ग्यूमेंटेटिव और कंस्ट्रक्टिव डिबेट्स करेंगे उतनी ज़्यादा डेमोक्रेसी फ्लोरिश होगी। पर हम देखते हैं कि आ, कोई भी अगर एक अनयूजुअल सी बात करता है तो हमारे पास सपोर्ट नहीं की जाती। ओके, बेंजामिन फ्रैंकलिन एक बंदा था जो यूएस history में हमने एक डिटेल में देखा था कि ये जो बंदा है वो चुटकुले सुनाता था, छोटे छोटे जोक्स क्रिएट करता था, जिससे जो है एक बड़ी बातें का मफ़हूम निकलता था। तो रिचर्ड अल्मनाक इसकी बुक का नाम है। तो इसमें जो है इसने तकरीबन पूरी दुनिया की सारी चीज़ों के बारे में जो अच्छी चीज़ें हैं उनके बारे में कमेंट किया है। तो Freedom Of Speech के बारे में ये लिखते हैं कि ये फ्री गवर्नमेंट का पिलर है, ठीक है, और अगर इसकी सपोर्ट को हटा दें तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एक टायरनी बन जाएगा और मतलब कि आपको सारी चीज़ें तबाह हो जाएंगी। तो यहाँ पे ये कोटेशन आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। Free speech is a source of knowledge. Free speech होगी तो नॉलेज प्रोड्यूस होगा। ये जे एस मिल कहते हैं ऑन इन, इनकी बुक में ऑन लिबर्टी में।
कि अगर एक बंदा जो है वो डिफरेंट ओपिनियन होल्ड करता है तो अगर ये ओपिनियन ठीक होता है, अगर ये ओपिनियन बिलफर्ज़ करें ठीक है, तो पूरी दुनिया के लिए, पूरी मैनकाइंड के लिए एक न्यू सोर्स ऑफ लर्निंग होगा, एक लर्निंग हो जाएगी। मतलब एक बंदे ने अगर डिफरेंट ओपिनियन रखा, अगर वो सही है तो सब उससे सीखेंगे, पर अगर वो गलत है तो ये पता चल जाएगा जो हमारे पास पहला आइडिया था वो बिल्कुल ठीक था। तो मतलब हमें मैयर हो जाएगा जो हम पिछले आइडिया पे चल रहे थे वो हमारा ठीक है या नहीं। अगर किसी आइडिया को वो तो लोग टेस्ट ही नहीं करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि ये अभी तक जो है सर्वाइवल है या नहीं। जिस तरह मैं आपको एग्जांपल दूँ तो जो हमारे पास है एडिसन है, एडिसन जी कहता है कि मैंने जो है बल्ब जो है वो एक अटेम्प्ट में बनाया। वो कहता है कि टेन थाउजेंड तरीक़ों से जब मैंने आजमाया बल्ब को कि बल्ब कैसे बनाया जाए, तो टेन थाउजेंड तरीक़ों का मुझे पता चला कि इन इन तरीक़ों से बल्ब नहीं बन सकता। उन्होंने ये नहीं कहा कि टेन थाउजेंड जो है तरीक़ों से मैंने बल्ब बना के देखा और नहीं बना। उन्होंने कहा टेन थाउजेंड तरीक़ों से मैंने बल्ब बना के देखा और मुझे पता चला ये टेन थाउजेंड तरीक़ों से तो बल्ब बिल्कुल भी नहीं बन सकता। तो देख रहे हैं हमारा पर्सपेक्टिव कितना चेंज है और उनका पर्सपेक्टिव कितना चेंज है। तो एक ट्रुथफुलनेस मेजर हो जाती है आपकी कि पहला वाला आइडिया आपका ठीक था Freedom Of Speech से। नंबर दूसरी चीज़, तीसरी नंबर पे हमारे पास difference of opinion is source of progress. हमारे पास प्रोग्रेस होगी अगर हम ज़्यादा जो है Freedom Of Speech को promot करेंगे। हेगल और कार्ल मार्क्स इन्होंने दोनों ने इस पे जो है एक बड़ी थ्योरीज दी थी कि सपोज़ करें हमारे पास कोई थीसिस है, थीसिस मतलब जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एक नॉलेज है, और एंटी थीसिस जो अभी जो है न्यू नॉलेज है। तो जब ये आपस में मल्टीप्लाई होती हैं यानी इनके दरमियान डिबेट होती है तो नया रिज़ल्ट आता है जिसे कहते हैं सिंथेसिस। किस तरह मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। थीसिस आप समझ लें कि दुनिया फ्लैट है, दुनिया फ्लैट है, ये हमारा प्री हिस्टोरिक जो था एजेंडा था। नया नॉलेज जी दुनिया राउंड है। सिंथेसिस क्या बना कि दुनिया जो है वो ना राउंड है ना फ्लैट है, पर ह्यूमनॉइड है, आ, क्या कहते हैं मतलब एक एक शेप्ड कर लें या डिफरेंट शेप्ड कर लें, मतलब आटे के पेड़े की तरह। तो क्या हुआ कि ये हमारे पास एक फैक्ट था, नॉन फैक्ट, ये एक नई एक थ्योरी थी हमारे पास। जब इन दोनों को आपस में मैच और कंट्रास्ट करवाया गया तो हमें पता चला कि ये जो है एक नया ट्रुथ है। तो यही कार्ल मार्क्स और हेगल ने बात की थी।
कि सोर्स ऑफ प्रोग्रेस है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। उसके बाद है कि प्लूरलिस्टिक सोसाइटी को आप ग्रो करवाते हैं, टॉलरेंट सोसाइटी प्रोड्यूस होती है अगर आप Freedom Of Speech को ग्रो करने देते हैं। मुस्लिम जो प्रोटेस्ट हैं यूएस में होते हैं वो कभी भी सेंसर नहीं होते, सप्रेस नहीं होते। उसके बजाय मुसलमानों को वहाँ पे मीडिया कवरेज मिलती है और लोग उनको ढूंढ ढूंढ के जो है उनके मसाइल पूछते हैं, भाई बताएं आपके क्या मसाइल हैं USA में। तो इस तरह की जो सोसाइटीज़ होती हैं वो देख रहे हैं आप कितनी ग्रो करती हैं दुनिया में, वो क्यों सुपर पावर है, इसीलिए है कि वो Freedom Of Speech और इस तरह की फ्रीडम्स को बड़ी वैल्यूज़ देते हैं। और यही वजह है कि प्लूरलिस्टिक सोसाइटी वहाँ पे मल्टी इथनिसिटीज़ और मल्टी लिंगुअल जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे ग्रो करती हैं। इसी तरह जो एलजीबीटी के प्रोटोन प्रोपोनेंट्स हैं, सपोर्टर्स हैं आपके यूके में, वो कभी भी लिंच नहीं किए गए पब्लिकली, पर उनको सपोर्ट किया जाता है। अगर हुकूमत उनकी बात नहीं भी मानती, कम से कम उनको प्रोटेस्ट करने का हक है, उनकी बात सुनी जाती है। अच्छा, उसके बाद है Freedom Of Speech जो है वो गवर्नमेंट की Accountability को इंश्योर करता है। आप जब अपने जो एम एन एज़ हैं, एम पी एज़ हैं, आपके जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनके ख़िलाफ़ जब आप उंगलियां उठाते हैं तो आप बेसिकली सोसाइटी में लोगों को अकाउंटेबल कर रहे हैं, आप एट the end पूरे मुल्क को, पूरे गवर्नमेंट को अकाउंटेबल कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे अमर्त्य सेन का एक कोट है, कहती हैं कि free speech is a powerful weapon, it makes it possible for the powerless to fight for their rights. तो इसमें आप अपने राइट्स के लिए जब लड़ते हैं तो आपको राइट्स भी मिल जाते हैं और दूसरे को आप अकाउंटेबल भी करते हैं कि भाई आपने ये क्यों नहीं किया था। फिर हमारे पास के कल्चरल आइडेंटिटी को प्रूव प्रिजर्व करना है, आपने सेफ रखना है, तो आपको Freedom Of Speech लाजमी अलाउ करनी पड़ेगी। अगर आप अपने यूनिक एक्सपीरियंसेस, बिलीव्स आप अपने शेयर नहीं करेंगे, आप अपने कल्चर को फ्रीली promot करें, आप ना डरें कि आप जो है पंजाबी हैं, आप हज़ारी हैं, आप पश्तून हैं, आप क्यों डरें? मतलब चलें, आपको जो है मुज़क्कर मुअन्नस नहीं आते पठानों को, तो वो उस तरह से बात करें, वो अपना ना जो है वो हेजिटेट ना करें कि हम कल्चर अपना शो कर रहे हैं, हम तो पठान हैं, ये वो हैं, जोक्स हम पे क्रिएट होते हैं, ये गलत चीज़ है। आपने Freedom Of Speech को promot करना है, किसी को भी कुछ नहीं कहना, किसी के अगेंस्ट बात नहीं करनी, और हर किसी का जब कल्चर फ्लोरिश होगा तो हमारे पास हर एक का जो कल्चरल आइडेंटिटी है वो फ्लोरिश करके ऊपर आएगी और हम सिविलाइज्ड नेशन की तरफ जाएंगे जहाँ पे हमारा प्लूरलिस्टिक सोसाइटी की इनरिचमेंट होगी। अब हम देखते हैं कि अगर Free speech की अब्यूज़ ऑफ पावर होता है तो उसके लिए क्या रिकमेंडेशन है।
तो सबसे पहले जी Hate speech को कैटेगोरिकली डिफ़ाइन होना चाहिए कि Hate speech है क्या। कभी हमें पता चलता है कि जो है डेरोगेटरी जो लफ्ज़ अल्फाज हैं, जो परवर्टेड अल्फाज हैं, वो बोलने से किसी के मज़हब पे, एथनिसिटी पे, वो Hate speech है। तो कोई कहता है कि नहीं पिक्चर्स बना लें तो पिक्चर्स तो अलाउ हैं, कोई कहता है नहीं हम आइडियो से कर रहे हैं, इस तरह से कर रहे हैं, कोई कहता है हम अपनी आइडेंटिटी रिवील ना करें तो Hate speech नहीं होगी। तो लोगों के अपने अपने सॉर्ट ऑफ वर्जन्स हैं। तो Hate speech को क्लियर क्लियरली आपको कैटेगोरिकली जो है डिफ़ाइन कर देना चाहिए। दूसरे नंबर पे है मीडिया को कोड ऑफ एथिक्स समझाने चाहिए। ये जो मीडिया है वो भले वेस्टर्न पर्सपेक्टिव रखें यहाँ पे, पर उनको इतना promot ना करे, अपनी जो है freedom of speech जो है वो अपनी लिमिटेशन अपने दायरे में रखें, एथिक्स को ख़राब ना करें। हमारे एथिक्स अगर हमारे मुआशरे के कहते हैं कि हम लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर को अलाउ नहीं करेंगे एलजीबीटी को, तो मीडिया का कोई तुक नहीं बनता कि मीडिया जो है वो बार बार एलजीबीटी की चीज़ें दिखाए। ओके, उसके बाद है checks on social networks. Social जो हमारे नेटवर्क्स हैं, सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, उन पे बड़े चेक्स रखने चाहिए। पेमरा को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया जाए कि वो चीज़ें खुद से मैनेज करे और उसकी अथॉरिटीज़ को जो है इन्वॉल्व ना करना पड़े। लोकल जो है पेमरा का अथॉरिटी है उसको ही इतनी पावर हो कि कोई भी उनको लगता है कि ये अब्यूज़ ऑफ free speech है तो उसको पहले ही ख़त्म कर दें। अगर सोशल मीडिया से आपका जो ब्रिटन टेरेंट था जिसने न्यूजीलैंड में जो है पचास बंदे मारे थे मुसलमानों के मस्जिद में जाके फ्राइडे के दिन, तो अगर वो सत्रह मिनट की वीडियो फेसबुक पे पहले दिन पे डिलीट हो जाती तो शायद मुसलमानों के इतने सेंटीमेंट्स जो है वो हर्ट नहीं होते, बजाय कि वो जो है वो पूरे साल जो है वो पड़ी रही है, फिर जाके फ़ैसला हुआ है फेसबुक से डिलीट करनी है। तो इससे जो है आप मतलब अपने व्यूज़ लेने के चक्कर में आप फेसबुक को मतलब ज़ाहिर है पूरी दुनिया में जहाँ पे फेसबुक का इंस्टॉल इंस्टॉलेशन नहीं होगी तो लोगों ने इंस्टॉल किया होगा कि चलें देखते हैं मुसलमानों के वहाँ पे कत्ल हुए तो फेसबुक इंस्टॉल करके एक दफ़ा देख लेते हैं, तो फेसबुक को अपनी चीज़ें नज़र आ रही थी। अच्छा, उसके बाद है जुडिशरी का काम है कि एक वॉच डॉग का काम करे, एक सिक्योरिटी गार्ड का काम करे और कंटिन्यूसली देखता रहे, एनालाइज करता रहे कि हमारी जो पॉलिसीज़ हैं क्या उनमें freedom of speech है, क्या हमारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की वैल्यू है, क्या डिसेंट की वैल्यू है हमारे पास। तो एनालाइज करके वो उस तरह से न्यू ओपिनियंस को जो है वो promot करें। फिर हमारे पास है एट the end government की रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारे पास। गवर्नमेंट ने जो है ठेका उठाया है आर्टिकल 19 ऑफ the constitution में, 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में, तो इसको पूरा किया जाए। ठीक है, तो हमारा लेक्चर यहाँ पे ख़त्म होता है। आज हमने freedom of speech की तकरीबन चीज़ें देख ली हैं। आप जो है पास्ट पेपर्स के ऐसे उठा के देखें आ, कि क्या आप जो है इसको टॉपिक को आप ब्रेक करके कर पा रहे हैं, और ये करके देखें कि जितने भी टॉपिक्स आए हैं क्या उनका कंटेंट यहाँ से पूरा होता है या नहीं। कोशिश तो मैंने बड़ी की है कि सारी चीज़ें इधर से कवर हो जाएं आपकी। आ, बाकी best of luck, thank you, अल्लाह हाफिज़।